ओम शान्ति विदेही शुरु बाबा कहते हैं पहले अपनी दिहके लगाव को खत्म करो तो सम्मन्द और पदार्थ से लगाव आपे ही खत्म हो जाएगा फरिष्टा बनने के लिए पहले यह अभ्यास करो की हद्देह सेवा अर्थ है अमानत है मैं ट्रस्टी हूँ फिर देखो फरिष्टा बनना कितना सहेज लगता है तो आओ चले अपने आप को देखे इस देह में ब्रुकुटी की सीट पर बैठा हुआ मैं विदेही अत्मा हूँ परम अत्मा ग्यान सूर्य शुबाबा की सर्वश्रेष्ट रचना मैं चैतन्यतारा हूँ मैं परमात्मा शुबाबा का बेहद प्यारा हूँ मुझे बाबा से जिगरी प्यार है एक विदेही शुबाबा की लगन में लवलीन होकर देहभान की विस्मृती यह देह अब मेरा नहीं यह देह तो इश्वरी या सेवा आर्थ बाबा की अमानत है मैं त्रस्टी हूँ यह देह जिसकी अमानत है उसी को समर्पित है तो देह भी बाबा का हो गया देह से लगाओ पूरी तरह खत्म ऐसा अनुभव हो रहा है जैसे यह स्थूल देह है भी और है भी नहीं कितना हलकापन महसूस हो अनुभव करे स्थूल देह के बदले मुझे प्रकाश मैं काया प्राप्त हो गई है फरिष्टा स्वरूप लाइट का आकार आकारी देह जिसमें कोई व्याधी नहीं पुराने स्वभाव संसकार का अंश नहीं मन की कोई चंचलता नहीं बुद्धी का बटकना नहीं बुद्धी एकदम स्थीर बुद्धी आत्मस्वरूप पर और विदेही परमात्माशिव बाबा पर एकदम स्थीर अब तो देह का कोई रिष्टा भी नहीं देह के विनाशी संबंधों की विस्मृती मुह की रसियों में बानने वाले संबंद समाप्द सभी लेने वाले चाहना रखने वाले संबंधों के बंधनों से मुप्त अब बस एक दाता बाबा से सुखदाई संबंध मेरे मेरे के जाल में फसाने वाले विनाशी वस्तू, वैभव और पदार्थों के आकरशन से भी पूरी तरह मुक्त देह की दुनिया से सभी रिष्टे खत्म हो गए अब मैं आत्मा फरिष्टा बन गया हूं देखे अपना फरिष्टा स्वरूप प्रकाश्मय काया और मस्तक पर चमकता प्रकाश्मनी मैं फरिष्टा अपने मस्तक से और अपने प्रकाश्मय काया से चारो और दिव्य प्रकाश मिखे रहा हूं कुछ समय तक इसी अनभूती में खोई रहे कि मैं फरिष्टा चारो और दिव्य प्रकाश की किर्णे फैला रहा हूं मैं प्रकाश्मनी झाल झाल ओम शांती